Hello friends, reasoning and computer online classes में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज आपकी वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि इस वीडियो में बात करूँगी नीट 2020 के अर्जेंट नोटिस के। रिसेंट में अभी नीट 2020 की जो ऑफिशियल वेबसाइट है एमसीसी जो काउंसलिंग कंडक्ट करती है, उनके ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर एक अर्जेंट नोटिस डाला गया है, इंपॉर्टेंट अपडेट डाली गई है। तो इस वीडियो में उसी से रिलेटेड डिस्कस करूँगी। आप सभी को पता है कि राउंड वन का फाइनल रिजल्ट आ चुका है और जो कट ऑफ है वो कैटेगरी वाइज डिक्लेयर हो चुकी है, ठीक है। तो अभी राउंड टू का आपका काउंसलिंग चलेगा, फिर उसका उसके बाद उसका फाइनल रिजल्ट आएगा। तो अगर आपने सबसे पहले राउंड वन का रिजल्ट और कैटेगरी वाइज आपने कट ऑफ नहीं देखी है तो सबसे पहले आप मेरे चैनल के ऊपर वो देख सकते हैं या फिर आप ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर भी देख सकते हैं, ठीक है। अब मैं बात करती हूँ ऑफिशियल नोटिस की कि नोटिस किससे रिलेटेड डाला गया है। एक्चुअल में जो आपका राउंड वन का फाइनल रिजल्ट था, आप सबने देखा कि पहले जो नोटिस डाला था एमसीसी के ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर, उस टाइम पर जो लास्ट रिपोर्टिंग टाइम था वो ट्वेल्थ ऑफ नवंबर दिया था। उसके बाद फिर एक और नोटिस डाला गया, उसमें आपका अपडेट करके फोर्टीन ऑफ नवंबर लास्ट आपका डेट डाला गया। लास्ट डेट का मतलब है कि जो कॉलेज अलॉट किया गया था उसका रिपोर्टिंग डेट, कि आप लास्ट जो रिपोर्टिंग टाइम है, रिपोर्टिंग डेट है, वो आप कब तक रिपोर्ट कर सकते हैं उस कॉलेज में, ठीक है। उसके बाद अब जो लेटेस्ट नोटिस है उस नोटिस के अंदर क्या डाला गया है वो देखिए। आज के दिन ही आपका ये नोटिस रिलीज हुआ है एलेवेंथ ऑफ नवंबर, ठीक है। अर्जेंट अटेंशन क्या दिया है इस नोटिस के अंदर दिया है, this is for information to all the candidate and the participating college that the date of for reporting और admission for round one of UG counselling 2020 at the allotted college has been extended till 2 P M of sixteenth of November 2020 on account of Deepavali on fourteen of November 2020, ठीक है। बोला गया है कि जो आपका डेट ऑफ रिपोर्टिंग था उसको फिर से एक्सटेंड कर दिया गया है। अब फोर्टीन ऑफ नवंबर ना होगा, सिक्सटीन ऑफ नवंबर होगा और आप शाम को दो बजे तक रिपोर्ट कर सकते हैं उस पर्टिकुलर कॉलेज के अंदर जो आपको अलॉट हुआ है, ठीक है। फोर्टीन ऑफ नवंबर को आपकी दीपावली पड़ेगी। आगे दिया है this issue with the approval of competent authority. Notice जो था वो पहले पोस्ट किया गया था सेवेंथ ऑफ नवंबर को पोस्ट किया गया था और आज इलेवेंथ ऑफ नवंबर को ये नोटिस पोस्ट किया गया है। सेवेंथ ऑफ नवंबर को किया गया था, उसके अंदर ट्वेल्थ लास्ट डेट दी थी और इलेवेंथ ऑफ नवंबर को इसमें sixteen of November date extend कर दी गई है दीपावली की वजह से। और सभी फ्रेंड्स को हैप्पी दीपावली। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। यदि आपको एडमिशन से रिलेटेड, काउंसलिंग से रिलेटेड या किसी कॉलेज से रिलेटेड कोई डाउट होता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में आप कमेंट कर सकते हैं, वहाँ पर आपको रिस्पॉन्स ज़रूर मिलेगा। Okay, thank you friends.